दवाओं की गुडवत्ता सुनिश्चित करने के मदे नजर स्वास्थ मंत्राले दवायों की मार्केटिंग और उनका प्रचार करने वाली कम्पनियों को निर्मान कम्पनियों की हितर है दवा नियामकों के उलंगन के लिए जिमेधा ठिराने की योजना बनारे स्वास्वंत्राले के वरिष्ट अधिकारी ने बताया कि प्रस्ताफ के मताबिक जहां नकली दवाईयां पाई जाएंगे वहां दवाओं की मार्केटिंग करने वाली कम्पनियों को दंदित किया जाएगा और घटिया दवाईयों के लिए आजीवन कारवास की सजा सुनाई जा सकती है इस समय अगर उलंगन किया जाता है तो केवल निर्माताओं को जिम्यदार खेराया जाता है बड़ी दवाई कंपनिया केवल उन दवाओं को बाजार में पेश करती है जिन्हें वे सस्ते दामों पर छोटी कंपनियों से बनवाती है दवा मार्केटिंग कंपनिय में दवायों के मार्केटिंग कंपनियों को डंडित किया जाएगा रेल गारियों की लेट लतीफी अब रेल अधिकारियों पर भारी पढ़ने वाली है रेल गारियों के समय पर नहीं चलने से आला अधिकारियों की पदोनती प्रभावित हो सकती है रेल मंत्री पीउश गोयल ने रेलवे के जोरन प्रमुखों को आगा किया है कि रेल सेवाओं में देरी का असर उनके प्रदर्शन मुल्यांकन में आंशिक देरी के रूप में हो सकता है इससे उन्हें इन सेवाओं में अनुशासन सधाने के लिए एक महने का समय मिला है मंत्री ने कहा कि रेल सिवाओं में देडी के लिए अधिकारी रख रखाप काम का बहाना नहीं बना सकते केंद्री परियावरण मंत्री हर्शवर्धन ने स्कूली बच्चों को परियावरण रक्षक बनने और सरकार और समाच को प्लास्टिक प्रदूशन की समस्या से निपटने में मदद करने की अपील की हर्शवर्धन दिल्ली NCR में करीब 200 स्कूलों के 10,000 से अधिक स्कूली बच्चों को संबोधित कर रहे थे जो की 5 जून को विश्व परियावरण दिवस से पहले मेनी मैरथन इन विथिन में हिस्ता लेने के लिए एकत्रित हुए थे केंद्रि मंत्री हर्शवर्धन ने किसे भी समाजिक प्रयास में स्कूली बच्चों से परियावरण रक्षक बनने और समाज को प्लास्टिक प्रदूशन से निपटने में मदद करने की अपील की दिल्ली के कामकाच करने का स्टाइल बदल रहे रविवार को छुट्टी वाले दिन ना केवल चुनाव आयोग खुला बलकि आयोग ने मध्यप्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ चुनाव अभियान समीती के अध्यक्ष जोती राधित्य सुंधिया पूर्मुखे मंतरी दिगविजेस ही वरिष्ट नेता सुरेश पचौरी और प्रदेश प्रभारी दीपक बावरिया के साथ आमाद्मी पार्टी के नेताओं और राशनेतिक पर्यावेक्षकों का कहना है कि 2019 के आम चुनाव के लिए माहौल बनने की शुरुवात के साथ ही दिल्ली के मुख्यमंतरी केजरीवाल सावधानी के साथ राशनेतिक खेल खेलते प्रतीत हो रहे हैं और उन्होंने प्रधान केजरीवाल ने प्रधानमंतरी मोधी पर अपने हमलों की त्रिवता कम करने का फैसला किया था बैंकों के एटियम निकासी और चेकबुक जैसे ग्रहकों के लिए निशुल सेवाव को माल और सेवा करके दायरे से बाहर रखा गया है हाला कि क्रेडिट कार्ड बिल के बकाय भुकतान पर और अनिवासी भारतियों द्वारा बिमा की खडिद पर जीएश्टी लगेगा राजस्वी विभाग में बैंकिंग बीमा और शेयर ब्रोकर सिवाव वर जीएश्टी लागू होने के सम्मन में बार बार उठने वाले प्रश्णों का निवारन जारी कर इस सम्मन में पश्टी करण दिया है विभाग ने कहा कि प्रभूती करण और वाइधा सौधे से जुड़े लेंदेन को भी जीएश्टी दाइरे से बाहर रखा गया है पोस्ट ओफिस द्वारा कई बचत योजनाय ऐसी प्रारम की गई है जो लोगों को करोरपती बना सकती है वर्तमान स्थिती में अभी भी लोग शेयर वाजार और मिच्यल फंड से दूर रही रहना चाहते है लेकिन चाहते हैं कि उनके बचत भी तेजी से बढ़े या मौका पोस्ट ओफिस देता है यहाँ पर कई बचत योजनाय है जो लोगों को करोरपती भी बना सकती है यह बचत योजनाय लोगों को इंकम टेक्स बचाने में भी मदद करती है पब्लिक प्रोविडेंट फंड पोस्ट ओफिस की एक ऐसी योजना है जो लोगों की थोड़ी थोड़ी बचत को बड़ा बना देती है इस अकाउट में जमा होने आले पैसे पर ब्यास के अलावा दो लाप और भी मिलते हैं एक है इंकम टेक्स से बचत और दूसरा लाप है जब यह पैसा मिलता है तो पूरा टेक्स फ्री होता है अगर कोई इस योजना में निवेश करके एक करोड रुपय का फंड तयार कर लेता है तो उसको मिच्योर्डिटी वाले साल में कोई टेक्स नहीं देना होगा नागरिक विमानन मंत्री सुरेश प्रभू ने दिगस विमान निर्माता कमपनी एरबस को मेकिन इडिया के तहट भारत में विमानों का निर्मान करने का न्योता दिया है सुरेश प्रभू ने फ्रांस के टोलूज एरबस सायंत्रकर्ण दौरा किया उन्होंने कहा कि अगर एरबस भारत में विमान बनाने का निर्मान लेती है तो एद दोनों के लिए विन मिन स्थिती होगी हाल ही में मंत्री ने कहा था कि मैं एरबस के शिर्स मालिकों से मिलूँगा और भारत में एरकार्ण बराने के लिए उनसे अनुरोद करूँगा फ्रांस में भारती दूतावास की ओर से भी प्रभूर के दोरे को लेकर फिट किया गया दूतावास ने जानकारी थी कि मंत्री ने टोलूज में पैसेंजर प्लेन के निर्मान को देखा देश के सबसे बड़े बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ऐसा एटियम कार्ट तयार किया है जिसको आप अपने अनुसार कंट्रोल कर सकते है अपने बैंक अकाउंट होल्डर्स को या एटियम कार्ट दे रहा है SBI ये सुविधा अपने एप SBI क्विक के जरिये देगा SBI क्विक में एटियम कार्ट के लिए अलग से कुछ सुविधा है या एप आपको अपने एटियम कार्ट को ब्लोग करने, औन या ओफ करने और एटियम पिन जनरेट करने की सुविधा भी उपलप कराती है कि देश भर के पूर्मुख्यमंत्रियों को दिये गए सरकारी बंगले खाली करने समंदी आदेश की दाइरे में 36 गड की पूर्मुख्यमंत्री अजीत जोगी का साग़ौन बंगला भी शामिल है अदालत का देश आने के बाद जोगी ने कुछ दिनों पहले ही मुख्यमंत्री डॉक्टर रमंसी को एक पत्र लिखकर सागॉन बंगला अपनी विधायक पत्नी डॉक्टर रेनु जोगी के नान आवंटित करने का आग्रह किया है इस मामले को लेकर डॉक्टर रेनु जोगी ने कहा कि इस मामले में अभी उनका ध्यान नहीं है सरकार चाहे तो आवंटन करे या नहीं तो बंगला खाली भी कर सकते हैं इधर राज्य के संपता विभाग ने इस मामले में कोई कारवाई नहीं की है देश की सियासत में इस समय पूर्मुख्य मंत्रियों को दिये गए बंगले खाली कराने का मामला जोरो पर है कुछ राज्यों में पूर्मुख्य मंत्री की हैसियत से बंगला हासिल करने वाले नेता सरकारी बंगला छोड़ कर जा रहे हैं इधर 36 गर में पूर्मुख्य मंत्री ही अकिले नेता है जिन्हें पूर्मुख्य मंत्री के रूप में सिविल लाइन स्थेट सागोन बंगला आवंटित किया गया था इस बंगले में वे अपनी विधायक पत्नी डॉक्टर रेनो जोगी और पुत्र अमिद जोगी के साथ रहते हैं कुछ समय पहले जब बंगला खाली करने संबंदी अदालत का आदेश आया था तभी इस मामले को लेकर अजीत जोगी ने मामले में स्थिती साफ कर दी थी शहर के गली महलों में घुमते कुट्टों की नजबंदी के लिए सर्व सुविधायोक्त अपरेशन थियेटर बनाने के लिए नगनिगम को ठेकेदार नहीं मिल रहा है दो बार ओनलाइन टेंडर करने के बावजूद केवल एक कंपनी नहीं इसका ठेका लेने में रूची रिखाई है सिंगल टेंडर आने की वज़े से अब तीसरी बार फिर से टेंडर जारी किया जा रहा है राइपुर नगनिगम शेत्र में करीब चार महिना पूर भी कुट्टे काटने की घटनाए बढ़ गए थी इसकी वज़े से गली महलों में घुमने वाले कुट्टों से नागरिक परिशान हो गए थे और डॉग बाइट की आशंका से भैभीद भी हो रहे थे चौतरफा शिकायत बढ़ने के बाद निगम ने महराष्ट की कमपनी को कुट्टे पकड़ने और उसकी नजबंदी कराने का ठेका दिया था इसके अलावा राजशासन से दो डॉक्टरों को प्रति न्यूगती पर भशुची की चाले में कुट्टों की नजबंदी के लिए पदस्त किया गया था निगम के आदिकारेक सूथरों के मताबिक ओपरेशन थियटर बनाने के लिए दो बार ऊंलाइन टेंडर किया गया था जिसमें लखनाव की ही एक कमपनी ने दोनों बार अकेले टेंडर भरा था अपरेशन थीएटर निर्मान के लिए अन्य ठेका कमपनिया सामने क्यों ने आ रहे हैं ये निगम के अफसर भी समझ नहीं पा रहे हैं केरल में नीपा वाइरस के कारण कई लोगों की मौत के बाद 36 गर में भी अलर्ट जारी किया गया डेकिन हेल्थ डेपार्टमेंट का या अलर्ट मेहस कागजी है यही वज़ा है कि केलाशपूरी ब्रहमपूरी इलाके में कई दशकों से उल्टा लटक रहे सैकडों चमगादरों की ना उनको जानकारी है और ना ही किसी तरह के एहतियादी कदम उठाए गए हैं गौर्टलब है कि स्वास्थ विभाग ने अलर्ट जारी कर चमगादरों के जमावड़े वाले स्थान से दूर रहने की हिदायत दे रखी है साथी चमगादर के जमावड़े वाले स्थान पर भी नज़र रखने के नर्देश दिये गए हैं लेकिन राजधानी के मध्य स्थेत के लाश पूरी और ब्रमुपूरी इलाके में कई दश्यकों से चमगादरों का आशियाना बना हुआ है। अमूमन यहां हर पेड़ पर सैकडों की संख्या में चमगादर दिन रात लटकते दिखाई देते हैं। आसपास के रहवासी आज भी मिश्चिंटता के साथ वहां निवास रथ हैं। अब तक जिमेदार अधिकारों ने उनसे संपर्ख नहीं किया है और ना ही उन्हें नीपा की जानकारी दी है। शेहर के मध्य में चमगादरों के देरे की स्वास्त और बन विभाग को अब तक जानकारी नहीं है। वहीं स्वास्त विभाग के अधिकारी केवल इलाज करने की बात कहकर अपना पल्ला जाड़ रहे हैं। S.E.C.R. जोन से गुजरने वाली दरजन भर यातरी ट्रेने देर से चल रहे हैं। कदेश की राजधानी राइपूर मुख्याले के जंक्षन पर ही दरजन भर ट्रेने लेट पहुंचती हैं। केंडर सरकार की रेल मंत्री पियूश गोयल ने रेल विवस्ता में सुधार लाने के लिए सभी जोनल अधिकारियों को चेतावनी दी है कि ट्रेनों के परिचालन में विलम होने पर जिम्मदार अधिकारियों के खिलाब कारवाई की जाएगी।